तेरा नाम विकास है, मैं आज आपको इस वीडियो के द्वारे सिखाऊंगा कि हम GoDaddy पैनल पर, GoDaddy hosting पर कैसे WordPress पर इस्टॉल कर सकते हैं क्योंकि मेरा जो hosting है, वो GoDaddy पर है GoDaddy के लावा भी आप कोई भी hosting services यूज कर सकते हो किसी अधर प्रोवाइडर की, जैसे Big Rocks है, और भी बहुत सारे हैं, जहां पर आपको यूज कर सकते हो तो आपको बस यह simple, just step follow करने हैं और आप easily भी किसी भी hosting पर WordPress को स्टॉल कर पाएंगे मैं आज आपको इस वीडियो के द्वारा, GoDaddy पर hosting GoDaddy hosting पर कैसे WordPress को स्टॉल करते हैं, यह बताने जा रहा है आपको c-panel पर जाना है c-panel पर जाने के बाद आपको अप्लिकेशन में जाना है और फीटर अप्लिकेशन में वर्डब्रेस पर आइकन पर क्लिक करना है जैसी आप इस पर जाएंगे तो आपको इस्टॉलेशन का टैप दिखेगा इस्टॉल इस अप्लिकेशन पर क्लिक करना है और डॉमेन चुनना है, जिस डॉमेन पर आपको WordPress को इस्टॉल करना है डारेक्टरी लिखना है, डारेक्टरी इस डा ओप्सनल है, बाई डिफॉल्ट ब्लॉग आता है, लेकिन यहाँ पर आपको कुछ भी नाम लिख सकते हैं जैसे की ज्यान, मैं लिख देता हूँ यह यूजर नेम और पासवर्ड आपको सेब करके रखना है क्योंकि चब wordpress इस्टॉल हो जाएगा तो हम यह वेरिफाई करेंगे, कि wordpress प्रॉपर इस्टॉल हो गया है और प्रॉपर वर्प कर रहा है या नहीं कर रहा है और यहाँ पर बस इस्टॉलेशन का को क्लिक करना है आप देख सकते हैं, प्रोसेसिंग चल रहा है यहाँ पर wordpress इस्टॉलिख का प्रॉसेसिंग चल रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर जैसे ही वर्ट्रस इस्टॉल्शन पर क्लिक करेंगे 5 अपदेख सकते हैं ki wordpress मेरे डोमेड पर इस्टॉल हो गया है हम चेक करेंगे कि यह प्रॉपरिकर कार रहा है नहीं करर रा क्योंकि संटाइम्स टेकनिकली इसी की वजह से wordpress प्रॉपरॉपर स्टॉल नहीं हो पर्ता है हाँ हम देख सकते हैं यह प्रॉपर वर्क कर रहा है और हम जो WordPress है उसके VP Admin में आ आ चुके हैं तो इस तरीके से दोस्तों हम लोग किसी भी hosting पर WordPress को install कर सकते हैं जैसे मैंने GoDaddy पर करा है ऐसे ही आप other hosting पर भी इसी तरीके से WordPress को install कर सकते हैं मुझे आसा है कि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज एंड प्लीज इसे सब्क्राइब करें लाइक करें और फेयर करें थाइंक यू